Hello everyone, welcome to my channel Tanu veg kitchen. Tanu veg kitchen में आज देखेंगे आंवले का अचार बनाने की एक बहुत आसान रेसिपी। आंवला विटामिन सी, आयरन और कैल्शियम का एक बहुत अच्छा सोर्स है, बहुत ही हेल्दी होता है। तो इसको कई तरह से इस्तेमाल किया जा सकता है। इसकी कैंडी बनाई जाती है, मुरब्बा बनाया जाता है, कई तरह से इसका अचार भी बनाया जाता है। यहाँ मैंने आंवले का instant achar बनाने की रेसिपी शेयर करी है। इसको बनाने के बाद ही खाना शुरू कर सकते हैं। तो आइए आंवले का हेल्दी और टेस्टी अचार बनाने की रेसिपी शेयर करते हैं। इसके लिए हमने लिए हैं कुछ मीडियम साइज़ के 20 से 25 आंवला, ये देसी आंवला है। यहाँ हम आंवले का अचार उबाल कर बना रहे हैं। इसके लिए हमने एक बर्तन गैस पर रख दिया है जिसमें एक ग्लास पानी डाल दिया है। पानी गर्म हो जाने पर इसमें आंवला डाल देने हैं और पाँच मिनट के लिए ढककर इनको उबाल आने तक पकाना है। ज़्यादा नहीं उबालना है क्योंकि तेल के अंदर भी इनको कुछ गर्म करेंगे। इस तरह से आंवले छलनी में निकाल कर इनका पानी अलग कर दिया है और प्लेट में ठंडा होने के लिए रख दिए हैं। ठंडे होने के बाद इसको इस तरह से दबा कर इसके पीस अलग करेंगे और बीज को अलग कर देंगे। इस तरह से सभी आंवले हमने साफ़ करके रख लिए हैं छोटे पीस बनाकर। आंवले को आप प्रेशर कुकर में भी एक सीटी आने तक भाप में पका सकते हैं, किसी अलग डब्बे में रखकर। अगर हाथ से नहीं हो रहा है तो इसको चाकू से भी छोटे-छोटे पीस में काट कर रखा जा सकता है। ध्यान रहे हमने आंवला को पूरा नहीं उबाला है। आंवले का अचार बनाने के लिए मसाले की तैयारी कर लेते हैं। मिक्सी के ग्राइंडर जार में चार चम्मच राई डालकर इसको कोसली ग्राइंड करना है। इसी तरह से सौंफ और मेथी को भी अलग से ग्राइंड कर लेना है। मसालों को हमने ड्राई रोस्ट नहीं किया है क्योंकि गरम तेल में डालने पर मसाले रोस्ट हो जाते हैं। ज़्यादा रोस्ट करने पर मसाले का फ्लेवर चला जाता है और अचार का टेस्ट भी अच्छा नहीं आता है। सभी मसाले पीस कर तैयार कर लिए हैं। अब अचार बनाने की तैयारी शुरू करेंगे। एक कढ़ाई गैस पर चढ़ा दी है। गर्म होने पर डेढ़ सौ एम एल सरसों का तेल डाल दिया है। ये करीब दो बोल तेल है। तेल जब हल्का गर्म हो जाएगा तब उसमें जो हमने आंवले के पीस बना कर रखे थे इनको ऐड कर देना है। मीडियम फ्लेम करके इसको गरम करेंगे। अब इसमें कुछ मसाले ऐड कर देंगे। ये है एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बढ़ा सकते हैं अगर ज़्यादा तीखा खाना है तो। ये जो मसाले पीस कर रखे थे, दो चम्मच सौंफ और मेथी का पाउडर, चार से छः चम्मच राई का पाउडर, आधा चम्मच हींग। इनको अच्छे से मिक्स करेंगे। ध्यान रहे फ्लेम स्लो होना चाहिए।
इस तरह से चलाते हुए पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर इसका मॉइस्चर कम करना है, क्योंकि बॉईल करने पर जो भी मॉइस्चर आंवले में होगा वो ये सब निकल जाएगा। अब इसमें कलौंजी एक चम्मच डाल दी है। अब इसका मेन इंग्रेडिएंट जो है नमक ऐड करेंगे। ये हमने दो से तीन चम्मच नमक ऐड करना है। नमक की मात्रा सही होनी चाहिए जिससे कि अचार ख़राब नहीं होते हैं। एक चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हल्के हाथ से चलाते हुए इसको इस तरह से मिक्स कर लेना है और दो मिनट लो फ्लेम पर इसी तरह से इसको चलाकर भूनेंगे। यह अब अचार बनकर तैयार हो गया है। एक सूखे कांच के जार में इसको स्टोर करके रख सकते हैं। तेल की मात्रा आप और बढ़ा सकते हैं अगर ज़्यादा मात्रा में बनाना है तो अचार को तेल में डुबो कर रखा जाता है। ये मैंने इंस्टेंट अचार बनाया है। पंद्रह दिन तक ऐसे ही इसको रखने पर ये ख़राब नहीं होता है। ज़्यादा तेल डालने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। अगर आपको लंबे समय के लिए रखना है तो इसको तेल में डुबो कर रखना होगा। आंवले का अचार और भी तरह से बनाया जाता है जो मैं अपनी अगली लिंक में बताऊंगी। कच्चे आंवले को काट कर इसका लंबे समय तक चलने वाला अचार भी बनाया जाता है। तो आप भी बनाइए और बताइए कैसी लगी मेरी रेसिपी। अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट्स करना ना भूलिए। एक और नई रेसिपी देखने के लिए देखते रहिए tanu veg kitchen. Thanks for watching.